जुनागर और गिनारी के उर्से प्रदी महता का जय गुरुदार दोस्तों आज का हमारा कारेकरम सिहरासे वालों के लिए बहुत खास है आज में आपको बताऊंगा कि आपका साल 2023 के सा रहने वाला है और साल का कुण सा मेहना आपके लिए फली बुच थाबित होगा क्या इस साल आपको अपने करियर में तरकी मिलेगी और क्या आपका दामपत्य जीवन सुखद भी देगा दोस्तों इस वीडियो के अंध्य तक जरूर देखे क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके जिनगिक से जुड़ी आठ अहम बविश्यवानी करूँगा जो आपके लिए लाइफ चेंजिक साबित होगी दोस्तों मैं जो भविश्यवानी इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुचाने वाला हूँ बहा ग्रह गोचर के आधार पर है बैसे तो प्रत्यक दो धाय माह में कोई न कोई बड़ा गोचर होता है जिसे सुर्य का गोचर, मंगल का गोचर, सनी का गोचर, शुक्र का गोचर इनहीं के आधा पर आपके जिवन में उतार चड़ाव आते रहते हैं लेकिन साल 2023 में चार सबसे बड़े गोचर होगे सत्रा जनवरी के दिन सनी कुम्बरासी में आएंगे 22 अपरिल 2023 को गुरु मेश रासी में 30 अक्तुमबर 2023 को राहू केतु दोनु ग्रहों में परिवर्तन होगा राहु मीन में तो जबकि केतु कन्यारास में गोचर करेंगे इन चारों ग्रहों का गोचर आपके जीवन में बहुत गहरा प्रभाव पाड़ने वाला है दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि मेरी बविश्यवानी अक्षर सत प्रतिसत सच हुई है मैंने बहुत सारी बविश्यवानी की है और वह सारी बविश्यवानी भी सत प्रतिसत सच हुई है लेकिन हाल ही में 11 नवंबर की वीडियो में मैंने कहा था पुर्व भारत और उत्तर भारत में तीन से अधिक्तिव रतावाले बुकम के जटके बैसुस होगे और आप देख भी सकते हैं 12 नवंबर को उत्राखण में बुकम के जटके बैसुस भी हुए थे और उनका केंद्रा रुसिके से रहा था यकिन नहीं है तो उपर क्लिक करके वीडियो देख भी सकते है इस वीडियो में हम बिसेश आपको बताएंगे कि यह साल 2030 आपका कैसा रह होगे और वह शब आपको किस तरह से प्रभावित करेंगे तो दोस्तों चलिए अब बेना एक शन्प गवाई आगे बढ़ते हैं दोस्तों सबसे पहला गोचर हो रहा है 17 जनवरी 2030 को इस दिन सनी अपनी मुल्क्री को रासी में आ रहे है आपकी रासी से सब्तम्भा सनी दे होगी सर्वप्रथम आपके कारियक शेतर की चर्चा करते हैं अगर आप रादनिती सरकारी नोकरी पबलिक शेक्टर मेडिकल इंडेस्ट्री यूट्यूबर या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉम जैसे कि फेस्बूक आदी के लिए वीडियो बनाते हैं या फिर उ पदनति प्राप्त होगी। आपको प्रमोशन मिल जाएगा। साथ है कारियवर बढ़ जाएगा। इस तरह आपको रिष्पॉर्टिम्दि मिलेगा आंने की वजए से आसपास की लोगों की भीज आपको प्रसीद्विर deshalb sa दूस्तों करियर के लिहाद से साल 2030 आपका बहुत अच्छा रहने वाला है दूस्तों सब्तम्भाव दामपती जिवन का भी होता है बिस्सकर जो लव कपल से उनके लिए यह साल चैलेंजस लेकर आएगा इस साल आप समझ लेजिए कि आपको कई तरह की प्रेम परिक्षाइद देनी रहेगी जिनके रिष्टे कमजोर है उन्हें अपना साथी से अलगाव जिल्ला पढ़ेगा यानि उनका ब्रेकप हो जाएगा हाला कि अगर आप सच में अपने प्यार को खोना नहीं चाहते हैं तो उसे सच में प्यार करते हैं तो आप उस उलजन को भी सुल जा वही अगर पति-पतने की ब्यात की जाए तो साल 2030 में आप दोनों की बीच पर बहुत सारी अन्बन बनी रहेगी नोगजोग होती रहेगी आप कर सकते हैं कि आप दोनों की बीच इस साल जरा बद्बैद बने रहेंगे शब्तम भाव में सनी देव की मुझूदगी आप के लिए सही नहीं है इस दुरार आपके पार्टनर का स्वास्ती भी खराब हो शकता है आपकी रासे में सनी देव की तुरूती भाव में भिद्रश्टी बनी हुई है इस बज़त से आपके पार्टनर के जीवन में कई तर की मुश्किल परिस्थित्यों का सामना भी करना पड़ सकता है इसके अलावा दोस्तों सनीदेव की सब तंभाव में द्रश्टी बनी हुई है यह आपके लगन रासी में आ रही है इसलिए आपको साल के सरवात से ही कई तरह के हेल्थ इस्यूज होगे या फिर होने लगेंगे जिसे हड्यों में दर चलने फिलने में तकलिब होगी सनी की दस्वी द्रश्टी आपके चतुर भाव में पड़ रही है यानि भूमी के भाव में पड़ रही है तो इस साल आपके भूमी से सम्मेदित कई काम पुरे हो जाएगे इसमें मकान खरीदना प्रोपर्ट निखरी लेकिन यहत्ता ही है कि कुछ न कुछ अच्छा काम इस साल आपका जरूर होगा दोस्तों इसके बाद बाद करते हैं ब्रहस्पती की गोचर की 22 अपरेल 2023 के बाद जब वो में इस रासे में गोचर करेंगे तो वो हर नवंभाव में पहुँच जाएंगे नवंभाव भाग् की परिक्षा की तियारी कर रहे है तो परिक्षा में अच्छे अंक के साथ उत्तिड होगे उत्तिड होनी की संभावनाई बढ़ जाएगी साथे नवं में सनी की भी द्रस्टी है तो आप घर से दूर किसी अच्छे कोलिज में भी एडिमिशन ले पाएंगे या फिर बेदे करियर को आगे बढ़ाना चाहते है लेकिन उन लोगों के लिए यह सही नहीं है जो अपने घर से दूर नहीं जाना चाहते है या घर में रहकर ही अपनी पढ़ाई पूरी करना चाहते है उसके साथ ही दोस्तों इस साल आपके पिता को भी प्रमोशन मिल सकता है या फिर वह भी बेदेश जा सकते हैं हाला कि यह सब 22 अप्रेल के बाद होगा गुरू की पांचवी द्रस्टी क्या आपके स्वास्ति भाव में है तो इसमें तो कुछ उतार चड़ाव जरू देखने को मिलेंगे जिसा कि मैंने वीडियो के सरूर में ही बताया था कि साल सुरू होती है आपको कुछ हिल्थ इस्यूज होगी लेकिन 22 अप्रेल के बाद आपकी रिकवरे होने लगी दूस्तों गुरू की द्रस्टी तूस्टी भाव में है यह भाव आपके भाई बहन से जुड़ा होता है इस साल आपके बाई बहन से सम्मदित को चचछी खबरे सुनने को मिल सक होती है जिसे अगर उनकी साधी नहीं हो रहे है तो इस साल उनकी साधी हो जाएगी या फिर अगर संतान की कामना कर रहे है तो उन्हें संतान की प्राप्ति हो सकती है दोस्तों गुरू की जो नवम द्रस्टी पंचंभाव पर पढ़ रही है यह आप के लिए खुशकबरी लेकर आएगा जिसे या तो आपकी साधी हो जाएगी या फिर आपको संतान की भी प्राप्ति हो सकती है तिस अक्तोबर 2023 के बाद राहू का गोचर मिन रासी में होगा साल के आखरी दो महने आपको पेसे कमाने के जबरजस अउसर प्रदान करेंगे जो व्यापारी है वे कि उपरी कमाई के मोके भी मिल सकते है कुल मिलाकर साल का आखरी समय आपके लिए बहुत लाबदाएक रहेगा दोस्तो इस समके बावजूद कभी-कभी जिंगी में बहुत सारी मुश्किले आखरी होती है जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती है इसा इसलिए होता है क्योंकि हर की कुनली में शुयोग या दुर्योग बेद्यमाने रहते हैं जो तिसके कई महायोग है जो व्यक्तियों को शफलता की बुलद्यों तक पहुचा देते हैं तो कई दुर्योग भी है जो व्यक्ति की भरपूर मेहनत को शफल नहीं होने देते हैं इसलिए कुनली का विश्लेश आज के लिए इतना ही मिलते हैं नए वीडियो में जे गुरुदत जे गिनारी